Welcome back to my channel. So आज के इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं जो आपकी class 9th का चैप्टर है हिस्ट्री का, Nazism And Rise of Hitler. इस चैप्टर को हम क्विक इसकी रिवीजन करेंगे ताकि आपके शॉर्ट नोट्स भी रेडी हो जाएं एंड आपको चैप्टर भी अच्छे से समझ लग जाए। सबसे पहले चैप्टर का मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ कि स्टार्टिंग कहाँ से होती है। स्प्रिंग का टाइम होता है 1945 में। एक लिटिल छोटा सा बॉय होता है 11 ईयर का, जिसका नेम था हेलमुट। वो अपने बेड के ऊपर बैठा हुआ था और वो देखता है कि उसके पेरेंट्स ना बहुत ही इंटरेस्टिंग सी या कह लो कि बहुत ही सीरियस डिस्कशन कर रहे होते हैं, ठीक है। तो वो क्या करता है, थोड़ा सा पास जाके सुनता है कि उसके पापा क्या कह रहे हैं, ठीक है। तो वो देखता है कि उसके फादर बोल रहे होते हैं कि उसको अब सुसाइड जो है वो कर लेना चाहिए। और उसका फादर ये सोचता है कि मुझे ये नहीं समझ आ रही है, अपनी वाइफ के साथ डिस्कशन करता है कि सुसाइड मैं खुद करूँ अकेला या फिर पूरी फैमिली के साथ करूँ, ठीक है। तो जो वो बाद में ना ऐसी चीज़ें जब सोचता है तो जो हेलमत है जो कि 11 ईयर्स का है, ये चीज़ें उप-, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा आप कह लो प्रभाव डालती हैं, वो बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाता है। बट उसके बाद क्या होता है कि उसके फादर बोलते हैं कि चलो कहीं घूमने के लिए जाते हैं, तो पूरी फैमिली चली जाती है इंजॉय करने के लिए ट्रिप के, ट्रिप पे, ठीक है। बहुत ज़्यादा हेलमत जो है वो इंजॉय करता है। बट जब वो वापस आते हैं ना, ठीक है, जब उसका फादर नेक्स्ट डे अपने ऑफिस में जाता है तो ऑफिस में जाके ही उसका फादर अपने आप को मार देता है, ठीक है। तो ये जो हेलमत जो है ना उसके माइंड में एक इमेज बन जाती है उसके फादर की कि कैसे उसके फादर की जो यूनिफॉर्म थी पूरी वो ब्लडी हो गई थी, ठीक है, जब भी जब उसके घर पे उसकी जो फादर की डेड बॉडी थी वो आई थी। तो ये पूरी सिचुएशन जो थी ना हेलमत को बहुत ज़्यादा आप कह लो कि इतना ज़्यादा उसका माइंड जो है ख़राब हो जाता है कि वो ये सोचता है कि अगर मैं अपने घर पे कुछ और खा लूँगा, मे बी मेरी मदर जो है वो जहर डाल के मेरे को खाना दे देगी, या इसलिए तो वो ये सोचता है कि मैं घर पे कुछ खाऊंगा ही नहीं, ठीक है। तो 9 इयर्स तक वो अपने घर का कोई भी का-, खाना जो है वो नहीं खाता, रिफ्यूज़ करता था जो भी उसको खाने के लिए मिलता था, because उसको इस बात का डर था कि मे बी उसकी जो मदर थी वो उसको घा-, खाने में जहर मिला के ना दे दी, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है कि क्यों हेलमत का जो फादर था उसने सुसाइड करी, what was the reason. तो क्यों उसने ये भी चीज़ सोची कि मैं सुसाइड अकेला करूँ या पूरी फैमिली करे, ठीक है। और ये बातें उसने अपनी वाइफ के साथ डिस्कशन क्यों की, क्यों, क्या रीज़न था कि उसने ये सारी चीज़ें की, इसका आंसर आपको at the end of the chapter पता चल जाएगा, ठीक है, कि क्यों हेलमत का जो फादर था उसने सुसाइड करी थी। सो, यही जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो कि क्यों, क्या फियर था उसके फादर को, हेलमत के फादर को, कि एंडिंग में आके उसने सुसाइड कर ली थी। ये आपको जो आंसर है इसका at the end of the session या आप कह लो कि लेक्चर पता चल जाएगा। तो नाइनटीन फोर्टी वन, फोर्टीन में आपकी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुई थी एंड वो दो पार्टीज़ के बीच में थी, that was your allied powers and आपकी सेंट्रल पावर्स, ठीक है। इन दोनों के बीच में आपकी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर थी। यहाँ पे एक नया वर्ड आपके लिए अराइज होता है, that is your Weimar Republic की है क्या। ओके, सो यहाँ पे जैसे मैं हम डिस्कशन कर रहे थे कि वाइमर रिपब्लिक है क्या। सो वाइमर रिपब्लिक जो है ना बेसिकली ये जर्मनी की गवर्नमेंट थी जब हम 1919 से लेके 1933 तक ये जर्मनी की आपकी गवर्नमेंट रही थी। ये पीरियड आपका तब था जब आपकी वर्ल्ड वॉर वन के बाद का, ठीक है, और आपकी राइज ऑफ नाजी जो पार्टी थी ना उससे पहले, ठीक है, जब आपका हिटलर का राइज हुआ था उससे पहले एंड जब आपकी वर्ल्ड वॉर वन हो गई थी उसके बाद के इन बिटवीन का जो टाइम था that was your Weimar रिपब्लिक, जो कि गवर्नमेंट बनी थी आपकी जर्मनी में, ठीक है। और ये नेम दिया गया था टाउन, क्योंकि जो आपका टाउन था, टाउन ऑफ वाइमर, वाइमर था, ठीक है, जहाँ पे कि जर्मनी की नई गवर्नमेंट थी, फॉर्म करी गई थी बाय द नेशनल असेंबली। और इसकी जो स्टार्टिंग थी ना वो बड़ी अच्छी थी, क्योंकि इसमें हर एक को अपॉर्चुनिटी दी गई थी, इवन कि किसी भी कास्ट का है बंदा वोट कर सकता है, वुमेन भी वोट कर सकती है, बट स्टिल इसको ना हर जगह पे प्रॉपरली आप कह लो कि इंपॉर्टेंस नहीं दी जा रही थी, ठीक है। हर पर्सन इसके आने के बाद खुश नहीं था, उसका भी एक रीज़न है। आप मेरे को कमेंट सेक्शन बताओगे उसका क्या रीज़न था, क्योंकि क्यों हर पर्सन इसके आने के बाद इतना ज़्यादा खुश नहीं था वाइमर रिपब्लिक के बाद। तो देखो, चाहे मतलब आप कह लो कि जर्मनी में एक नई आपकी कॉन्स्टिट्यूशन आ गई थी वाइमर रिपब्लिक, स्टिल जर्मनी को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी। एक बेसिक जो मेजर चैलेंज था that was your hyper inflation, ठीक है। इसमें यूएसए ने बहुत ज़्यादा हेल्प किया था जर्मनी को, बिकॉज जर्मनी में इतनी ज़्यादा आप कह लो कि जो करेंसी थी वो छपनी स्टार्ट हो गई थी, इतने ज़्यादा आपके नोट्स जो है प्रिंट होने स्टार्ट हो गए थे, मनी प्रिंटेड होनी स्टार्ट हो गई थी कि लोगों को छोटी से छोटी चीज़ लेने के लिए ना बंडल्स ऑफ मनी देनी पड़ती थी, ठीक है। क्योंकि तब आपका जो पैसा था इतना ज़्यादा क्वांटिटी में छपना स्टार्ट हो गया था, तो छोटा सा अगर आप ब्रेड का पैकेट ही लेने जाते हो तो आपको बहुत ज़्यादा पैसा देना पड़ता था उसके लिए भी, ठीक है। अब जो आपका ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन हुआ था जर्मनी में, उसके इफेक्ट्स क्या थे, ठीक है। पहला था आपका कि industrial production reduce to forty percent, जो आपकी इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन थी वो चालीस परसेंट कम हो गई थी। अनएम्प्लॉयमेंट जो रेशियो था आपका बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया था, ठीक है। क्रिमिनल जो थे वो चीज़ें स्टार्ट हो गई थी, क्रिमिनल एक्ट्स आपके स्टार्ट हो गए थे, वो तो होने ही थे, बिकॉज अगर आपकी अनएम्प्लॉयमेंट बेरोज़गारी इंक्रीज़ हो रही है तो लोगों ने क्राइम ही करने हैं, तो ही इनके पास पैसा आएगा। बिजनेस लोगों के फेल हो गए थे, फार्मर की जो क्रॉप्स थी वो फेल हो गई थी, मदर जो थी अपने बच्चों को ही नहीं फीड कर पा रही थी, बिकॉज अल्टीमेटली अगर फार्मर ही नहीं किसी क्रॉप को ग्रो कर पाएंगे तो मदर कहाँ से अपने बच्चों को खाना खिलाएंगी, ठीक है। तो अब देखो गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रही थी इसके लिए, गवर्नमेंट वाज डूइंग एनीथिंग, ठीक है, was not doing anything and now nobody respect government, nobody support Weimar Republic. यहाँ पे वाइमर में एम आना है, प्लीज़ उसको आप ज़रा कर लेना, स्पेलिंग इसके थोड़े से मिस्टेक है, V W E I M A R होता है यहाँ पे। सो गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रही थी, ठीक है। तो किसी भी पर्सन ने फिर गवर्नमेंट को सपोर्ट करना अच्छा नहीं समझा, उन्होंने सोचा कि अगर गवर्नमेंट नहीं हमें सपोर्ट करी तो हम गवर्नमेंट को क्यों सपोर्ट करेंगे। तो किसी ने भी फिर वाइमर रिपब्लिक को सपोर्ट करना अच्छा नहीं समझा, उसका जो आप कह लो कि लेवल था जितना था उससे भी कम होना स्टार्ट हो चुका था। सो, अब यहाँ तक जितना भी हमने पढ़ा, ये जो क्राइसिस हो रहे थे, ठीक है, जितना भी सारा कुछ हो रहा था ना इकोनॉमी में, जो क्राइसिस हो रहे थे आपकी सोसाइटी में हो रहे थे, पॉलिटी में हो रहे थे, ये एक बैकग्राउंड आपका सेट कर देता है जहाँ से कि आपका राइज कौन होने वाला है, हिटलर, ठीक है। यहाँ से अब आपका राइज होने वाला है हिटलर। अब हिटलर था कौन? हिटलर का जो बॉर्न था 1889 में हुआ था और हिटलर ने अपनी सारा का सारा जो यूथ था ना गरीबी में उसने सारा अपना स्पेंड किया था, ठीक है। जब फर्स्ट वॉर आपकी वॉर जो थी आपकी एंड हुई तब इसने अपने आप को एनरोल किया था आर्मी में, ठीक है। और इसने काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम किया था, जिसके बाद इसको ब्रेवरी के काफ़ी ज़्यादा मेडल्स मिले थे।
जब जर्मन जर्मनी जो थी वो हार गई थी, ठीक है, उसके बाद इसको ना बहुत ज़्यादा दुख हुआ था, इसको था कि मैं कुछ करूँ जर्मनी के लिए। सो फॉर that उसने स्मॉल ग्रुप को ज्वाइन करा जिसका नाम था जर्मन वर्कर्स पार्टी। तो उसने आके इस जगह पे आके उसने काफ़ी ज़्यादा काम किया, ठीक है। एंड लेटर ऑन क्या हुआ कि जब वो चाहता था, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि जर्मनी के लिए कुछ करना चाहता था, उसने पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन की जिसका नाम था जर्मन वर्कर पार्टी, एंड उसका वो हेड बना थोड़े टाइम बाद, और उसने इस पार्टी का नेम चेंज कर दिया और रख दिया पार्टी का नेम नाजी पार्टी, ठीक है। ये हिटलर ने किया कुछ। अब इसके बाद क्वेश्चन राइज होता है कि नाजी जो पार्टी थी वो पॉलिटिक्स में कैसे आई, ठीक है, कैसे उसको पॉलिटिक्स में लाया गया, क्या हुआ, वो सारा चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। तो देखो 1928 में आपका क्या हुआ था, इलेक्शन हुई थी जर्मन जर्मनी में आपकी, ठीक है। तो नाजी पार्टी वहाँ पे हार गई थी। अब उसके हारने का रीज़न क्या था कि कोई नहीं जानता था हिटलर कौन है, कोई नहीं जानता था नाजी पार्टी कौन है। अगर आप भी कोई पार्टी खोल के बैठ जाओगे, ठीक है, आप भी इलेक्शन में खड़े हो जाओगे, नोबडी नोस यू, जब आपने कोई काम ही नहीं किया, किसी को आपके बारे में नहीं पता, तो हु विल वोट यू, ठीक है। सो कोई भी आपको वोट नहीं करेगा। उसी तरीके से हिटलर जब खड़ा हुआ था 1928 के इलेक्शन में तो वो भी हार गया था, उसकी पार्टी बहुत बुरे तरीके से हारी थी, बिकॉज नोबडी नोज हिटलर, तो उसको कैसे ही वोट मिलनी थी, ठीक है ना। हिटलर हार गया था, उसे जस्ट आप कह लो कि 2.6 वोट या इससे भी कम ही वोट उसको मिली थी, बहुत ही ज़्यादा कम रेशो में उसको वोट मिली थी। बट उसके बाद क्या था, रीज़न यही था आपको जैसे मैंने बताया कि नोबडी नोज कि हिटलर है कौन, उसकी पार्टी का नाम क्या है, क्या है चीज़ें, ये कुछ भी किसी को नहीं पता था। तो 1929 में ना ग्रेट इकोनॉमिक जैसे डिप्रेशन हुआ था, अभी हमने पीछे डिस्कशन किया कि क्या क्या प्रॉब्लम लोगों को फेस करनी पड़ी थी। यहाँ पे हिटलर के पास ना चांस था, एडवांटेज था कि वो कुछ कर सकता था, ठीक है। सो उसके बाद क्या हुआ, यहाँ से हिटलर ने एडवांटेज लिया। सो 1932 में फाइनली उसने अपनी स्पीकर गुड जो उसकी क्वालिटी थी, बोलना उसको बहुत अच्छा, वो स्पीकर था, पावरफुल स्पीकर था, ठीक है। उसका पैशन, जैसे वो बोलता था लोगों को, जैसे वो प्रॉमिस करता था, हर चीज़ें जो करता था ना, लोगों की ये जो चीज़ें थी ना उसने लोगों को इम्प्रेस कर लिया, ये जो बातें थी लोगों को बहुत ज़्यादा उसकी पसंद आई, ठीक है। तो अल्टीमेटली 1932 में क्या हुआ कि नाजी पार्टी जो थी वो जीत गई थी। उसने लोगों के साथ बहुत बड़े बड़े प्रोमिसेस किए थे, जो लोग चाहते थे उसने बोला मैं आपको एम्प्लॉयमेंट दूंगा, फ्यूचर यूथ को बोला आपको यहाँ पे फ्यूचर मिलेगा, वो भी सिक्योर होगा पूरा। यही तो लोगों को चाहिए और चाहिएगा लोगों को। तो लोगों ने उसको भर भर के वोट दिया और फाइनली उसकी जो पार्टी थी वो फॉर्म हो गई थी, ठीक है। तो 1933 में आते आते हिटलर के पास बहुत ज़्यादा पावर हो गई थी एंड उसने सोचा कि क्यों ना कुछ चेंज किया जाए। आपको भी पता है कि जब आपके पास पावर ज़्यादा आ जाती है ना तो पर्सन का माइंड जो है वो ख़राब होना स्टार्ट हो जाता है। तो उसने भी यही सोचा था। वो क्या करता था, छोटी छोटी जगह पे कब्जा करता था हिटलर जो था आपका। तो उसने कहा कि मैं क्यों अपनी छोटी छोटी जगह पे कब्जा कर रहा हूँ जब मैं पूरे देशों पे कब्जा कर सकता हूँ। तो उसने ये चीज़ सोची कि डेमोक्रेसी को भाई अब आप you know change कर दो डिक्टेटरशिप में। बताती हूँ मैं आपको डिक्टेटरशिप क्या है विद एग्जाम्पल के साथ। अब देखो, थ्री मार्च 1933 में क्या हुआ, डिक्टेश-, डिक्टेटरशिप आपकी आ गई थी डेमोक्रेसी की जगह पे। अब जो हिटलर था ना उसके पास सारी पावर्स आ गई थी, जो चाहता था जर्मनी में वो कर सकता था और उसने किया भी। हिटलर ने बोला कि सारी पार्टीज़ को आप बैन कर दो, सिर्फ और सिर्फ एक ही पार्टी चलेगी, उस पार्टी का नेम क्या आपका, नाज़ी पार्टी, ठीक है। और उसके बाद जर्मनी का उसने स्लोगन भी रख दिया था, one people one empire and one leader, ये उसका क्या था, स्लोगन था। देन हिटलर ने, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया कि उसने छोटे छोटे एरियाज में क्या करना स्टार्ट कर दिया, ऑक्यूपाई करना स्टार्ट कर दिया। अब आप भी हो जाके ये दूसरी class का डस्टर ही ले आते हो तो वो लोग अच्छा नहीं समझते हैं, ठीक है। तो वो तो लो, जो लोगों का एरिया ही ले रहा था जाके, ठीक है ना, कैसे कोई उसको अपना एरिया दे देता। तो अल्टीमेटली वो चीज़ किस में कन्वर्ट होनी थी, वॉर में। वही वो चाहता था, वो चाहता था कि लड़ाई हो, ठीक है। बट उसके साथ एक उसका आप कह लो कि एक पर्सन था जो हिटलर को काफ़ी आप कह लो हेल्प करता था, सपोर्ट करता था, बट उसकी जो आइडियोलॉजी थी, जो उसकी थिंकिंग थी, that was quite different from Hitler. तो वो हिटलर को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करता था। वो हिटलर को इवन कहता भी था कि जो तू ये चीज़ें कर रहा है दैट इज़ रॉन्ग, कि किसी भी आप दूसरी जगह पे जाके उनका कब्जा कर रहे हो उनके एरियाज़ का। बट इसको ये था कि जस्ट वॉर हो। अब वॉर अगर होगी तो एंड उसका क्या होगा, लड़ाई होनी उसकी, ठीक है। वॉर में तो आपकी लड़ाई होगी ना, इधर की पार्टी के भी लोग की डेथ होगी, दूसरी साइड के भी लोगों की डेथ होगी। तो यही चाहता था, ठीक है, कि खुद ही लोग आपस में ही एंड हो जाए। तो ऑन वन सितंबर 1939 को क्या हुआ कि जो जर्मनी थी, ठीक है, उसने अटैक कर दिया पोलैंड के ऊपर। जर्मनी ने किसके ऊपर अला-, आपका अटैक कर दिया था, पोलैंड के ऊपर आपका अटैक कर दिया, ठीक है। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई जिसमें जर्मनी थी एक साइड पे और दूसरी साइड पे कौन था आपका, फ्रेंच प्लस इंग्लैंड, दो जाने थे एक साइड पे और जर्मनी आपका साइड पे था, ठीक है। उसके बाद आपकी अगेन जर्मनी के साथ इटली एंड जापान दोनों मिल गए थे एंड फ्रेंच और इंग्लैंड आपके दोनों थे। इन दोनों के बीच में आपस में फिर क्या होनी स्टार्ट हो गई, आपकी वॉर होनी स्टार्ट हो गई थी। तो 1941 में हिटलर ने अटैक किया रशिया के ऊपर, जो कि उसके लिए बहुत ज़्यादा डिसीजन आप कह लो कि बुरा था हिटलर का। तो ये सारी की सारी जर्मनी को ना हिला के रख देता है 1941 में जब हिटलर ने अटैक कर दिया था रशिया के ऊपर। क्यों, क्या हुआ था ऐसा, आप देखो यूएसए जो था ना वो बेचारा नहीं चाहता था कि वो आके फाइट करे। ऐसे जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया कि यूएसए जो था वो जब इकोनॉमिक डिप्रेशन था तो वो जर्मनी को सपोर्ट कर रहा था फाइनेंशियली भी, बट जब यूएसए के ऊपर खुद दिक्कत आई, ठीक है, तो वो पीछे हट गया। तो फिर जर्मनी तो ऑलरेडी डाउन थी, तभी हिटलर का राइज हुआ ना आपका, कि जब हिटलर ने आके प्रोमिसेस करना स्टार्ट कर दिए। इसलिए यूएसए जो था ना वो चुप करके बैठा हुआ था, वो किसी भी चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट नहीं दे रहा था अपनी, वो नहीं चाहता था कि मैं इसमें और इन्वॉल्वमेंट दूँ इस आके वॉर में, तो वो फाइट नहीं करना चाहता था बिकॉज उसकी साइड पे खुद इकोनॉमिक क्राइसिस हुआ था, ठीक है। बट वो कंट्रोल ही नहीं कर पाया जब यू जो आपका जापान था वो कॉन्टीन्यूसली अपनी पावर जो था वो उसके ऊपर इम्पोज करी जा रहा था यूएसए के ऊपर, ठीक है। तो अब बंदा कितना चीज़ वो सहार सकता है। सो लेटर ऑन जापान ने अटैक किया यूएसए के एरिया के ऊपर और तब यूएसए आया वॉर के अंदर, तो तभी आपकी वॉर क्या थी, एंड हो गई थी। वर्ल्ड वॉर टू जो थी वो आपकी एंड हो गई थी। उसका रीज़न ये था कि यूएसए आपका बहुत पावरफुल था, तो उसके आने के बाद आपकी वर्ल्ड वॉर टू भी क्या हो गई थी, बिल्कुल फिनिश हो गई थी। At end of the world war जो थी डिस्ट्रक्शन वाज हेल्ड, बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हो गई थी, लाखों लोगों की डेथ हो गई थी। हिटलर जो था ना वो लोगों की डेथ ही चाहता था, वही चीज़ हो गई थी। अब हिटलर का जितना भी लोगों लोगों का हिटलर के ऊपर ट्रस्ट था, फेथ था, ठीक है, जो भी था सब कुछ वो चीज़ें ख़त्म हो चुकी थी, ठीक है। हिटलर को अब कुछ नहीं समझ आ रहा था कि क्या किया जाए क्या ना किया जाए। तो एट द एंड हिटलर ने क्या किया था, अपनी फैमिली के साथ ही सुसाइड कर लिया था, ठीक है। और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि इसने इतने इसने मतलब कि बहुत पहले ज़्यादा अपनी आ, सोचा कि कोई बात नहीं वॉर ख़त्म हो गई तो क्या है, ये खुद आगे आया फिर, बट किसी ने इसको सपोर्ट नहीं किया अब लेटर ऑन, बिकॉज लोगों को पता चल गया था इसकी आइडियोलॉजी क्या है। बिकॉज इसने बहुत सारे लोगों को जो कि आपके लोअर कास्ट वाले थे उनको भी रूम्स में बंद कर करके उनको पॉइजनस गैस छोड़ छोड़ के उनको इसने उनकी आप कह लो कि डेथ करवाई थी, ठीक है। कि बहुत इसने पूरे तरीके से लोगों को टॉर्चर करा था। ये इसका बेसिक आइडियोलॉजी थी जो कि एट द एंड ख़त्म होनी ही थी, ठीक है। तो अब हमने जो स्टार्टिंग में पढ़ा था ना कि जो हेलमत था आपका, आप हेलमर भी कई जगह पे लिखा है, कई जगह पे हेलमत भी लिखा है, हेलमत भी लिख सकते हो। तो जो उसका फादर था ना उसने इसी वजह से सुसाइड किया था बिकॉज वो भी नाजी पार्टी का मेंबर था। तो उसको ये था कि अगर हिटलर का एंड ऐसे होना तो मेरा भी अल्टीमेटली एंड ऐसे ही होगा, तो उसने खुद सोसाइटी सुसाइड कर लिया था, ठीक है। तो नाइनटीन फोर्टीज़ में क्या हुआ था आपका कि जर्मनी ने सरेंडर कर दिया था एंड जो आपकी अलाइज पावर थी ना वो आपकी जीत गई थी, ठीक है जी। तो अब यहाँ पे एक और आपका क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बनता है कि जो यूथ है उसको क्यों नाजी पार्टी जो थी या जो हिटलर था बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता था, क्यों बहुत ज़्यादा जो पैसा था जो हिटलर था वो अपना यूथ के ऊपर लगाता था। तो उसका रीज़न ये था कि जैसे स्टार्टिंग में आपको पता होगा कि हिटलर बहुत ही गरीब फैमिली से बिलोंग करता था, उसने अपनी सारी की सारा बचपन जो था वो बहुत गरीबी में अपना निकाला था, ठीक है। तो फाइनेंशियली वो बहुत इंटरेस्टेड था कि यूथ के लिए वो कुछ करे, बिकॉज उसको ये था, उसको इतना पता था कि सारी ज़िंदगी तो मैं रहूँगा नहीं इधर, बट वो चाहता था उसका नाम रहे, उसके जैसे लोग यहाँ पे रहे, तो वो लोगों का माइंड चेंज करना चाहता था। उसको पता था अब जो बड़े हो गए हैं, काफ़ी एडल्ट हैं, उनका माइंड चेंज करना इज़ क्वाइट डिफ़िकल्ट, और जो लोग यहाँ पे ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे हैं, लाइक जो बच्चे हैं जिन्होंने अभी इतना उनको नहीं पता कि सही क्या है गलत क्या है, उनको ही क्यों ना मैं टारगेट करूँ, ठीक है। इसने स्कूल्स में भी ऐसे किया था कि बच्चों को प्रॉपर इसने जो आपके लोअर कास्ट वाले थे उनको बिल्कुल भी नहीं इसने सपोर्ट किया था, उनको आप कह लो कि स्कूल से बिल्कुल सेपरेट ही कर दिया था, निकाल ही दिया था। और जो इसकी पार्टी को मानते थे, नाजी को मानते थे, उसको इसने बोला कि सिर्फ वही स्कूल में पढ़ेंगे एंड नाजी के आइडियोलॉजी ही बच्चों को पढ़ाई जाएगी, ठीक है ना। और अब इसमें यह भी था कि जितने भी स्कूल्स थे इसके अंडर थे, जितने भी थे सारे के सारे जो टीचर्स थे वो सारे के सारे वो थे जो कि इसकी पार्टी को बिलोंग करते थे। जो भी आपके ज्यूस थे उनको सभी को इसने कहाँ कर दिया था, बाहर कर दिया था इसने, ठीक है। कि उसने बोला था कि जर्मन्स थे वो उनके साथ, इसने बोला था कि जो जर्मन्स हैं आपके ज्यूस हैं वो इकट्ठे बैठ के ना खेल सकते हैं ना पढ़ सकते हैं, क्योंकि वो अनडिज़ायरेबल है, वो फिजिकली हैंडीकैप है, तो उनको साइड पे रखो, ठीक है। ऐसे करके इसने चीज़ें बोली थी जो कि बहुत ही ज़्यादा गलत थी। ये सिर्फ चाहता था कि नाजी का जो स्कूल है उसके ऊपर सिर्फ जो यू आप कह सकते हो कि बच्चों को जिस भी तरीके से पढ़ाया जाए, जो भी बुक वगैरह थी स्कूल की, वन टेक्स्ट बुक भी इसने री रिटर्न करवाई थी, जिसमें कि सारी की सारी नाजी पार्टी की ही तारीफ हो रही है, ताकि बच्चों के माइंड में वो चीज़ बैठ जाए कि नाजी और हिटलर इज़ वेरी गुड, तो बच्चों ने वही करना है फिर, ठीक है। इसलिए हिटलर जो था यूथ को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता था एंड इवन इसने वुमेन के लिए भी बहुत किया था। और इसने ना ऐसा एक चीज़ इवन वुमेन के लिए ऐसे किया था, बताती हूँ इसने वुमेन के लिए एंडिंग में क्या किया था। बट यहाँ पे ना जब इसका टाइम था ना तो तब ना फाइट बहुत होती थी इक्वल राइट्स के लिए, मेल्स के लिए और फीमेल्स के लिए। ये ये बोलता था कि जो आपके बॉयज़ हैं ना उनको ऐसे करके रखना अपने कि वो एग्रेसिव होने चाहिए, मैस्कुलाइन होने चाहिए, ठीक है, और जो आपकी गर्ल्स हैं वो एज अ गुड मदर बने, ठीक है, और आप मतलब कि जितने भी बच्चे को वो बॉर्न करते हैं वो आर एन चिल्ड्रंस हो आपके, ठीक है, ऐसे करके चीज़ें थी इसकी। और गर्ल्स को इसने ऐसे बनाया था कि वो जो उनके बच्चे होंगे उनको भी वो यही समझाएंगे कि जो आपका नाजी है that is to be very good, जो आपका हिटलर है बहुत अच्छा है, ये चाहता था ये चीज़ें, ठीक है ना वो। और हिटलर ने ये भी चीज़ कही थी 1933 में कि in my state the mother is the most important citizen. पता ही है उसको कि जो मदर होगी उसको वही फर्दर बच्चों को बर्थ देगी, तो बच्चे जिस बर्थ देगी वही बच्चा इसका यूथ बन जाएगा और वो इसको सपोर्ट करेगा, ठीक है। But in Nazi Germany all mothers were treated equally, उनको treated were not equally treated, ठीक है ना। बोलता ये था कि मेरी स्टेट में जो है मदर जो है सबसे इंपॉर्टेंट सिटीज़न है, बट उनको ट्रीट ही नहीं इक्वली करता था, ठीक है। वुमेन को अगर सपोज करो किसी का अनडिज़ायरेबल चिल्ड्रन हो जाता था तो उसको पनिश किया जाता था कि क्यों ऐसे हुआ है, ठीक है। और अगर कोई डिज़ायरेबल होता था तो उस उसको क्या किया जाता था, उसको अवार्ड दिया जाता था कि हाँ ये भाई मेरे लिए काफ़ी अच्छा है, तो उसको फेवर भी किया जाता था, हॉस्पिटल में उसका ट्रीटमेंट भी दिया जाता था, उसको कंसेशन भी मिलती थी शॉप्स में जाके, इवन कहीं भी जगह पे जाना उनको काफ़ी ज़्यादा कंसेशन दी जाती थी। और जो आपकी अपर कास्ट वाली वुमेन है उनको इनकरेज किया जाता था कि आप और चिल्ड्रन को प्रोड्यूस करो, इवन उनको ऑनर मिलता था। कैसे कि अगर सपोज़ करो किसी के फोर चिल्ड्रन है तो उनको ब्रॉन्ज मेडल मिल, ब्रॉन्ज वाला वो क्रॉस कर जाती थी, ठीक है। अगर कोई सिक्स है किसी के बच्चे तो सिल्वर, अगर किसी के एट से ज़्यादा है तो गोल्ड, ठीक है। सो इस तरह की उसने you know women को आप कह लो कि चीज़ें बना के रखी हुई थी इसने। सो और ऐसी वुमेन जो कि ज्यूइस के साथ, पोल्स के साथ, रशियन के साथ कोई भी तरह का आप कह लो कि लिंक रखती थी, उनको तो आप कह लो कि बहुत ही बुरी तरीके से हैंग कर दिया जाता था, ठीक है। उनको बहुत बुरी तरीके से मार दिया जाता था, काफ़ी को तो जेल्स में भी भेज दिया जाता था और उनके हस्बैंड अलग रहते थे, वो खुद अलग रहते थे। ये सारी चीज़ें हिटलर ने की थी, तो आपको पता है फिर एंड तो उसका बुरा होना ही था, है ना। सो यही था आपका चैप्टर। I hope आपको समझ लग गया होगा इस चैप्टर का प्रॉपर ओवरव्यू कि इसमें है क्या, बिकॉज अगर आप बुक में पढ़ोगे तो काफ़ी ज़्यादा लंबा चैप्टर है ये, तो आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो मैंने समरी आपको बता दी है, आई होप आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर आप कोई और चैप्टर भी देखना चाहते हो तो let me know in the comment section. Thank.